Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, Football के rules, measurements and अंतर्राष्ट्रीय संगठन कप एंड ट्रॉफियों से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ। वीडियो को पूरा देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। जितनी भी थ्योरी सेशन है दोस्तों, पूरा का पूरा आपका सिलेबस कंप्लीट करा दिया गया है। एंड दोस्तों, हंड्रेड से ज़्यादा वीडियोज प्रीवियस ईयर MCQs क्वेश्चन के बनाए गए हैं और चैप्टर वाइज MCQs का प्रैक्टिस भी कराया गया है। तो पूर्ण सिलेबस के रूप में आप अपना प्रैक्टिस अच्छे ढंग से कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों कि कॉर्नर किक लेते समय दोनों टीमों के खिलाड़ी कितनी दूरी पर खड़े होंगे? तो दस गज की दूरी पर। कॉर्नर किक होता क्या है दोस्तों कि अपने खिलाड़ी से बाल टच होकर अपनी गोल लाइन से ही बाहर जा बाल चला जाए तो वहां पे कॉर्नर किक दिया जाता है। नेक्स्ट है, गेंद के खिलायमान होने के बाद और किसी अन्य खिलाड़ी द्वारा गेंद स्पर्श किए जाने से पहले यदि किक मारने वाला खिलाड़ी गेंद को दूसरी बार छू लेता है तो क्या होता है? तो उसे अप्रत्यक्ष स्वतंत्र पादाघात दिया जाता है। नेक्स्ट है, कॉर्नर मार्क कितने मीटर का लगा होता है? जैसे कि चारों कोनों पर यानी कॉर्नर पर कॉर्नर मार्क लगा होता है, वो कितने मीटर का होता है? एक मीटर का, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। नेक्स्ट है, एक समय में कितने अधिकारी अपने खिलाड़ी को रणनीति या सुझाव दे सकते हैं या अनुदेश दे सकते हैं? तो एक समय में ओनली एक अधिकारी किसी खिलाड़ी को सुझाव दे सकता है। नेक्स्ट है, यदि अतिरिक्त समय के बाद भी मैच का निर्णय नहीं हो पाता है तो टाई ब्रेकर नियम की अगली प्रक्रिया क्या होगी? जैसे कि दोस्तों, जब मैच टाई हो जाता है तो Football में एक्स्ट्रा टाइम दिया जाता है पंद्रह पंद्रह मिनट का, ठीक है, पंद्रह पंद्रह मिनट का दो हाफ दिया जाता है, पांच मिनट का मध्यांतर। और यहाँ पे क्या कह रहा है कि अतिरिक्त समय के बाद जो पंद्रह पंद्रह मिनट का अतिरिक्त समय मिलता है टाई होने के बाद, उसके बाद ही मैच का निर्णय नहीं हो पाता है, फिर भी टाई हो तो ब्रेकर नियम की अगली प्रक्रिया क्या होती है? तो पेनाल्टी किक होता है। क्या होता है? Penalty kick.
नेक्स्ट है दोस्तों, यदि समय के अनुसार मैच का निर्णय नहीं होता है तो इसके बाद की प्रक्रिया पेनाल्टी किक होती है। ये तो आप समझ गए। तो इनकी संख्या कितनी होती है? तो उसको पांच पांच पेनाल्टी किक दिया जाता है, तो इसकी संख्या पांच होती है प्रत्येक टीम को। नेक्स्ट है दोस्तों, यदि पांच पेनाल्टी किक लेने के पश्चात भी मैच का निर्णय नहीं हो पाता तो इसके बाद की प्रक्रिया क्या होती है? तो इसके बाद की प्रक्रिया सडन डेथ होती है। नेक्स्ट है, टाई ब्रेकर के अंतर्गत पेनाल्टी किक से पहले क्या गोलकीपर को बदला, बदल सकते हैं? तो हाँ दोस्तों, बदल सकते हैं। नेक्स्ट है, पेनाल्टी किक प्रक्रिया टाई ब्रेकर में शुरू होने से पहले दोनों दलों के पेनाल्टी किक लेने वाले खिलाड़ी कहां पर खड़े होंगे? तो वो केंद्र वृत्त में खड़े होंगे। कहां पे खड़े होंगे? केंद्र वृत्त में। नेक्स्ट है, पेनाल्टी किक लेते समय निम्न में क्या मान्य है? ऑप्शन है पांच किक एक ही खिलाड़ी मार सकता है, बी है प्रत्येक किक गोलकीपर द्वारा ली जाएगी, सी है प्रत्येक किक अलग-अलग खिलाड़ियों द्वारा ली जाएगी, डी है ए बी दोनों। यानी प्रत्येक किक, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, प्रत्येक किक अलग-अलग खिलाड़ियों द्वारा ली जाएगी। ये नहीं है कि पांच किक मिल रहा है तो पांचों किक एक खिलाड़ी करेगा, सब अलग-अलग खिलाड़ी करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, जख्मी खिलाड़ी के संबंध में निर्णेता यदि डॉक्टर को क्रीड़ा क्षेत्र में आने की अनुमति देगा तो खिलाड़ी क्या करेगा? वह क्रीड़ा क्षेत्र छोड़ के छोड़ देना होगा उसको, उस खिलाड़ी को क्रीड़ा क्षेत्र छोड़ देना होगा। नेक्स्ट, यदि बॉल बैक पास देते समय अपने ही गोल पोस्ट में चली जाए तो रेफरी का क्या निर्णय होगा? तो रेफरी का निर्णय होगा गोल, यानी उसको गोल मान लिया जाएगा। नेक्स्ट है, बैक पास देते समय गोलकीपर क्या नहीं कर सकता है? ऑप्शन है किक, बॉल को हाथ में नहीं उठा सकता, और सी है ए बी दोनों, डी है अपने खिलाड़ी को पास नहीं कर सकता। यहाँ पे आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कि वह बॉल को हाथ में नहीं उठा सकता। नेक्स्ट है, Blackheath stadium, Brooklands stadium, Wembley stadium कहां पर स्थित है? ये सभी स्टेडियम है आपके इंग्लैंड में। नेक्स्ट है, फीफा के वर्तमान प्रेसिडेंट यानी अध्यक्ष कौन है? तो ज्ञानी इन्फेंटिनो। कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो। जैसा कि आप सबको पता है कि फीफा यानी federation international de football association, इसकी यानी विश्व फुटबॉल संघ, इसकी स्थापना 21 मई 1904 पेरिस फ्रांस में हुआ था। इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड। इसके प्रथम अध्यक्ष थे श्री गुरिन फ्रांस के एंड वर्तमान अध्यक्ष यानी प्रेसिडेंट है गियानी इन्फेंटिनो स्विट्जरलैंड के। 2018 से ये बरकरार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कि फीफा वर्ल्ड कप में येलो रेड कार्ड का प्रयोग सर्वप्रथम कब किया गया? जैसा कि आपको बताया गया है कि फीफा वर्ल्ड कप में पीला और लाल कार्ड का प्रयोग किया जाता है, तो येलो रेड कार्ड का प्रयोग सर्वप्रथम कब किया गया? तो उन्नीस सौ अट्ठा, उन्नीस सौ सत्तर में किया गया। कब किया गया? 1970 में सबसे पहले किया गया। नेक्स्ट है दोस्तों, गोल्डन गोल निम्न में से सर्वप्रथम किस वर्ल्ड कप में शुरू किया गया? तो यह उन्नीस में शुरू किया गया। और दोस्तों यह नियम उन्नीस से शुरू होकर 2012 तक ही चला। नेक्स्ट है, गोल्डन गोल के द्वारा पहला देश कौन सा था जिसने वर्ल्ड कप उन्नीस में विजय प्राप्त की थी? तो वह पहला देश था फ्रांस। नेक्स्ट है, गोल स्तंभ और क्रॉस बार का रंग किस रंग का होना चाहिए? तो दोस्तों जो गोल स्तंभ होता है गोल का, यानी जो पोल होता है और उस पे जो क्रॉस बार होता है किस रंग का होता होना चाहिए? तो सफेद रंग का। नेक्स्ट है, गोल स्तंभ और क्रॉस बार की मोटाई कितनी होती है दोस्तों? तो इसकी मोटाई होती है साढ़े बारह सेंटीमीटर यानी कि पांच इंच। नेक्स्ट दोस्तों, नली कब्ज यानी सीन गार्ड किस खेल से संबंधित है? तो यह है आपका Football से। नेक्स्ट है दोस्तों, Football वर्ल्ड कप 2010 साउथ अफ्रीका का विजेता कौन था, कौन सा देश था? तो स्पेन देश था। एंड दोस्तों 2014 में फीफा वर्ल्ड कप हुआ था, 2014 में हुआ था आपका ब्राजील में और इसका विजेता था जर्मनी। 2018 में हुआ था रसिया में एंड इसका विजेता था फ्रांस। और 2022 में हो रहा है दोहा कतर में, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों, Football वर्ल्ड कप 2010 का शुभंकर क्या था? तो Football वर्ल्ड कप 2010 का शुभंकर था जाकुमी। क्या था? जाकुमी। और दोस्तों 2014 ब्राजील में जो world cup FIFA world cup हुआ था उसका शुभंकर था फुलेको। एंड 2018 रसिया में जो हुआ था उसका शुभंकर था जवीवाका, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट दोस्तों, 20वीं शताब्दी का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी Football किसको चुना गया है? तो किसको चुना गया है? पेले को। नेक्स्ट है, Football वर्ल्ड कप में सर्वाधिक बार फाइनल में पहुंचने का रिकॉर्ड किस देश के नाम है? सात बार। तो यह रिकॉर्ड है फ्रांस का। एंड दोस्तों फीफा वर्ल्ड कप सर्वाधिक बार जीतने वाला आपका देश है ब्राजील, चार पांच बार, उसके बाद जर्मनी चार बार और इटली भी चार बार, उरुग्वे दो बार, फ्रांस दो बार, अर्जेंटीना दो बार। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कि football वर्ल्ड कप के इतिहास में पहला गोल किस खिलाड़ी ने किया था 13 जुलाई 1930 को? तो दोस्तों जैसा कि फीफा वर्ल्ड कप, पहला फीफा वर्ल्ड कप 13 जुलाई 1930 उरुग्वे के राजधानी मोंटेवीडियो में शुरू हुआ था और पहला गोल कौन सा खिलाड़ी किया था? तो वो खिलाड़ी थे लुइसेन लॉरेंट फ्रांस के। कौन थे? ल्यूसेन लॉरेंट फ्रांस के। नेक्स्ट है, football वर्ल्ड कप में कुल कितनी टीमें भाग लेती हैं? तो football वर्ल्ड कप में कुल 32 टीमें भाग लेती हैं। नेक्स्ट है, football वर्ल्ड कप 2010 में टूर्नामेंट के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी का गोल्डन बॉल पुरस्कार किसको दिया गया था? तो दिया गया था डिएगो फॉरलान को। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि 2018 में गोल्डन बॉल पुरस्कार किसको दिया गया था फीफा वर्ल्ड कप का? तो लुका मैड्रिक को, क्रोएशिया के। नेक्स्ट दोस्तों, फीफा football वर्ल्ड कप 2010 का सर्वाधिक गोल करने वाले खिलाड़ी का गोल्डन बूट और यंग प्लेयर पुरस्कार किसको दिया गया है? किसको दिया गया था? तो थॉमस मुलर को। यानी 2010 का गोल्डन बॉल पुरस्कार दिया गया था डिएगो फॉरलान को और गोल्डन बूट थॉमस मुलर को। वहीं पे 2018 का पूछेगा तो 2018 में गोल्डन बॉल पुरस्कार लुका मैड्रिक क्रोएशिया को दिया गया था एंड गोल्डन बूट बूट पुरस्कार हैरी केन को इंग्लैंड में दिया गया था। और 2014 का पूछेगा दोस्तों तो 2014 में आपका गोल्डन बॉल पुरस्कार लियोनेल मेसी को दिया गया था एंड गोल्डन बूट पुरस्कार जेम्स रोड्रिगुएज स्पेन को दिया गया था। आपको ध्यान रखना है 2018 का, क्योंकि अब आपका उतना दूर का नहीं पूछेगा, 2018 का पूछ सकता है कि गोल्डन बॉल लुका मेड्रिक को मिला था और गोल्डन बूट हैरी केन को मिला था। लुका मेड्रिक क्रोएशिया के थे और हैरी केन इंग्लैंड के थे। और ये 2022 का जो वर्ल्ड कप हो रहा है दोहा कतर में, इसमें से आपका जो गोल्डन बॉल गोल्डन बूट जीतेंगे उसके आगे वाले एग्जाम में पूछा जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों कि पेले का पूरा नाम क्या है? तो पेले का पूरा नाम है एडसन अरांतेस डो नासिमेंटो। क्या नाम है? एडसन अरांतेस डो नासिमेंटो। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए, सभी डाउट्स मैं क्लियर करूंगी। एंड जितने भी टॉपिक अभी बचे हुए हैं दोस्तों, जितने भी गेम्स बचे हुए हैं उन सबके मेजरमेंट्स, रूल्स एंड अंतर्राष्ट्रीय संगठन कप एंड ट्रॉफी से related question answer daily basis पे आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।